नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ। मध्य प्रदेश में Congress की करारी हार हुई विधानसभा चुनाव में। दिल्ली में हार पर मंथन हुआ और इस मंथन के बाद एक बार फिर Congress आला कमान ने kamalnath पर भरोसा जताया। मध्य प्रदेश में Lok Sabha के चुनाव की जिम्मेदारी हाईकमान ने kamalnath को ही दी है, यानी Congress को अभी भी kamalnath के नेतृत्व पर ही भरोसा है। अब भरोसा कितना पूरा होगा इसका जवाब तो Lok Sabha चुनाव के नतीजे ही दे पाएंगे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि Congress हार के बाद नेतृत्व पर मंथन करेगी और कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है, ऐसी कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। हाईकमान ने फिर से ही kamalnath को यह जिम्मेदारी सौंप दी है। वहीं Congress प्रवक्ता स्वदेश शर्मा ने कहा कि kamalnath सर्वसम्मति से पद पर बने रहेंगे और उनके ही नेतृत्व में पार्टी 2024 में काम करेगी।
माननीय kamalnath जी को पुनः ये अध्यक्ष पर बने, अध्यक्ष पद पर बने रहेंगे और Lok Sabha का चुनाव कराने की तैयारियां भी प्रारंभ कर दी। माननीय kamalnath जी के आने के बाद हर जिलों का वो दौरा कार्यक्रम बनाएंगे और निश्चित रूप से कार्यकर्ताओं को जिस ऊर्जा के साथ विधानसभा चुनाव में कार्यकर्ताओं ने काम किया माननीय kamalnath जी के नेतृत्व में, उसी ऊर्जा के साथ 2024 का जो Lok Sabha चुनाव है उसको पूर्ण करेंगे।
और उधर बीजेपी के द्वारा kamalnath के नेतृत्व को लेकर कहा गया कि Congress का यांत्रिक मामला है। हालांकि बीजेपी प्रवक्ता पंकज चतुर्वेदी ने तंज कसते हुए कहा कि kamalnath जनता का भरोसा खो चुके हैं। विधानसभा चुनाव के नतीजों ने यह बता दिया।
देते हैं Congress पार्टी का कि वो kamalnath जी का और digvijay singh जी का नेतृत्व चिरकाल तक स्थायी रखे। ऐसे नेता जो थके हुए, चुके हुए और चूक चुके नेता हैं, जिनको जनता बार बार अस्वीकार करती, खारिज करती है, वो यदि Congress पार्टी के लिए धरोहर है तो Congress उनको नेता बनाकर चले। ये उनका विषय Congress का, किसको Lok Sabha की जिम्मेदारी देते हैं, किसको पराजय का ठीकरा देते हैं, पराजय के कारण क्या बताते हैं, Congress की जाने, Congress की महिमा जाने।
और ये जो स्थिति यहां बन रही है, अब इसके पीछे कारण क्या हो सकता है? चूंकि भारतीय जनता पार्टी के सामने टक्कर देने वाली कोई पार्टी अगर है तो वो Congress पार्टी है। आज भी ये बात बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े विश्लेषक कहते हैं। लेकिन जिस तरह का परिणाम विधानसभा के चुनाव में मिला, क्या kamalnath की स्ट्रेटजी विधानसभा चुनाव में फेल होने के बाद Lok Sabha चुनाव में अलग स्ट्रेटजी देखने को मिलेगी? इन सब विषयों पर बातचीत करेंगे। शहरयार खान साहब हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़ गए, Congress का पक्ष रखेंगे। सरमन नगेले साहब हमारे साथ हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। गुंजन चौकसे जी हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे और इसके अलावा हमारे साथ निरंजन पोद्दार जी भी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। राजनीति के विषयों को बारीकी से रखना और उसके मोटे-मोटे जो खाका है उस खाके को समझाने का काम हमारे साथ ये करेंगे इस कार्यक्रम में। पहला सवाल शहरयार खान साहब आपसे ही रहेगा कि जिस तरह से अभी प्लानिंग हुई है कि kamalnath ही इस बार विधानसभा के बाद अब Lok Sabha चुनाव में Congress पार्टी का नेतृत्व करेंगे। क्या Congress में मध्य प्रदेश के पास, मध्य प्रदेश में कोई Congress में बड़ा चेहरा नहीं है इस वजह से, या फिर कोई नई स्ट्रैटेजी kamalnath ने ऐसी बताई है जिससे भरोसा हो गया है केंद्रीय नेतृत्व को?
देखिए कल देखिए कल दिल्ली में जो बैठक हुई थी तो हमारे सर्वोच्च नेतृत्व ने, हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने ये तय करा है कि अभी आगामी Lok Sabha चुनाव में हमारे प्रदेश अध्यक्ष के रूप में kamalnath जी ही मध्य प्रदेश की बागडोर संभाले हुए हैं और निश्चित ही हर चुनाव एक नई रणनीति के साथ लड़ा जाता है।
हम्म
निश्चित ही हमें अभी विधानसभा चुनाव में अपेक्षित परिणाम नहीं मिले हैं, उसके कई कारण हैं जिस पे अभी हमारे केंद्र के नेता अध्ययन कर रहे हैं और उसकी जब विस्तृत रिपोर्ट और वजह आएगी तो उसमें हम लोग उसमें सुधार करके और Lok Sabha का जो चुनाव अभी आगामी मई माह में होना है उसके लिए
हम्म लेकिन खान साहब, अगर इस हार के कारण में kamalnath भी कोई वजह बने तो क्या उनमें भी सुधार होगा, मतलब बदलाव की संभावना है?
देखिए, हमने जब kamalnath जी के नेतृत्व में 2018 में उनको प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी थी तो मात्र सात महीने दस दिन में इन्हीं kamalnath जी के नेतृत्व में हमने मध्य प्रदेश में सरकार बनाई थी।
हम्म हम्म
वो बात अलग है कि पंद्रह महीने में हमारे ही कुछ जयचंदों ने उस सरकार को बेचने का काम किया था। अभी जितना ज़मीन पे करंट था वो करंट निश्चित ही परिणामों में नहीं दिखा, लेकिन हमने मध्य प्रदेश में एक विपक्ष के साथ साथ जो चुनाव लड़ा था वो काफ़ी हमको मध्य प्रदेश की जनता का आशीर्वाद और जो उत्साह मिल रहा था तो।
हम्म बिल्कुल स्वाभाविक है खान साहब, ये ये बात जो आपने उठाई ये निश्चित रूप से ये बड़े बड़े राजनीतिक जो जानकार हैं या बीजेपी के नेता भी संभव है कि इसे मानेंगे। आ, मैं जरूर गुंजन जी से इस पर रिएक्शन लेना चाहूंगा। गुंजन जी, ये बात तो किसी से कोई झुटला नहीं सकता कि 2018 में जो कमाल हुआ था वो कमाल कमल को हराने के लिए kamalnath ने किया था। 2018 में लंबे अच्छे खासे शासनकाल को उन्होंने ध्वस्त कर दिया, बीजेपी को सत्ता से बाहर कर दिया। बाद में ठीक है जो कारण बने किसी वजह से, लेकिन अब थोड़ा सा सतर्क रहना होगा क्योंकि स्ट्रेटजी बनाने वाले उस वक्त kamalnath ही थे।
<laughs> आशीष जी, सबसे पहले तो आपकी बात का जवाब दूंगी कि जो 2018 में अगर मैं वोट की बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी को जनमत ज्यादा मिला था, इक्यावन हजार वोट ज्यादा मिले थे।
हम्म
वो तो तोड़फोड़ करके Congress ने अपनी सरकार बनाई थी, लेकिन वो पंद्रह महीने ही वो जो Congress की सरकार चली थी उन्होंने साबित कर दिया था कि उन्होंने कैसे विधानसभा को लूट का अड्डा बनाकर छोड़ा था। मैं याद दिला दूं आपके इन kamalnath जी के ओएसडी मिगलानी और कक्कर के यहाँ उस पंद्रह महीने में छापा पड़ा था ईडी का, और उसमें कितने करोड़ों रुपए की कैश बरामदी हुई थी।
हम्म हम्म
तो जो kamalnath जी का नाम है वो kamalnath नहीं, करप्शन नाथ उनका नाम होना चाहिए, जो आज भी हम देखने को मिल रहा है हमें।
हम्म
कैसे धीरज साहू जी के यहाँ से आपने देखा दो सौ दस करोड़ रुपए की कैश बरामद हुए, जो अभी भी गिनती बरकरार है। तो ये जो Congress का चेहरा है वो सिर्फ करप्शन का चेहरा है, चाहे वो kamalnath हो, चाहे वो digvijay singh हो, चाहे वो गांधी हो, इन सबने Congress ने मिलकर एक करप्शन का अड्डा खोल रखा है, जनता को भ्रमित कर रखा है, एक एक गठबंधन के नाम पे इन्होंने जो एक जनता को भ्रमित करने के लिए केंद्र में खोल रखा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ करप्शन का एक अड्डा है। अब आपको बता दूं क्या स्ट्रैटेजी, kamalnath जी अब पिछहत्तर के ऊपर हो चुके हैं, ये शर्मनाक है कि इन्हें अभी भी सामने आ रहे हैं, इन्हें तो अपना खुद ही दफ्तर में ताला डाल के निकल लेना चाहिए।
हम्म।
जितनी बुरी हार मध्य प्रदेश में Congress को देखने को मिली है उस चुनाव में, तो अब तो इन्हें सामने भी आने से शर्म आनी चाहिए। kamalnath जी के नेतृत्व में Congress की इतनी बुरी जो हार हुई है और जो प्रचंड जीत के साथ भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में अपनी सरकार बना पाई है, तो kamalnath जी को अपना घर बैठना ज्यादा बेहतर है, अपनी उम्र का तकाजा भी अब उन्हें देखना चाहिए।
नहीं, मुझे लगता है, मुझे लगता है गुंजन जी, हार हार आधार होना चाहिए या या काम आधार होना चाहिए। हार तो हार तो भारतीय जनता पार्टी को भी कई राज्यों में मिली थी, लेकिन वहां पर चेहरा बदल नहीं सकते। लेकिन क्या कारण हार ही आधार बना करके होना चाहिए? मैं बातचीत करूंगा और हमारे साथ निरंजन पोद्दार जी भी मौजूद हैं, आपके पास भी मैं आऊंगा सर। लेकिन सरमन जी, पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से गुंजन जी कह रहे हैं कि बहुत ही करारी हार हुई है, आधार ये होना चाहिए क्या, या फिर काम को लेकर के या जो भ्रष्टाचार के उन्होंने आरोप लगाए उस विषय पर स्ट्रेटजी होनी चाहिए? क्योंकि ईडी और IT की रेड की अगर बात करेंगे तो ये डिबेट बहुत लंबी हो जाएगी।
आ,
नगेले साहब, आपको आवाज मिल पा रही है? क्या हार ही आधार होना चाहिए कि अब kamalnath हार गए हैं तो उन्हें हटा दिया जाए, कोई और चेहरा आना चाहिए?
हाँ मिल पा
पचहत्तर पार उनकी उम्र हो चुकी है।
देखिए आशीष जी, ये बात मैं आपके चैनल के माध्यम से ज़रूर कहना चाहूँगा कि Congress पार्टी में मध्य प्रदेश के संदर्भ में यदि कोई एक नेता है वो है kamalnath जी।
हम्म।
माननीय kamalnath जी की लीडरशिप, उनका नेतृत्व digvijay singh, सुरेश पचौरी, कांतिलाल भूरिया, अरुण यादव, जीतू पटवारी, अजय सिंह, डॉक्टर गोविंद सिंह, इन सब लोगों ने उनका नेतृत्व स्वीकार किया है।
हम्म।
और मेरी ऐसी निजी मान्यता है, मैं एक पत्रकार के नाते ये कह सकता हूँ कि यदि Congress अलग मान्य kamalnath जी को अलग कर कर 2024 का चुनाव लड़ा तो आ, हो सकता है कि जो उनकी अभी संभावनाएं बन रही हो वो धूमिल हो जाए, क्योंकि kamalnath जी एक, एक एकमात्र ऐसे नेता हैं मध्य प्रदेश में जिनके अम्ब्रेला के नीचे कार्यकर्ता से लेकर सारे नेता, विधायक और पूरी मध्य प्रदेश की Congress उनके साथ खड़ी है।
हम्म।
एक तो ये, दूसरा यदि आप उनका संदर्भ देखें, उनका राजनीतिक कद देखें, तो वो मध्य प्रदेश के संदर्भ में Congress पार्टी के सुप्रीम लीडर बनकर उभरे हैं।
हम्म।
ये मैं क्यों कहना चाह रहा हूं कि आप देखिएगा कि मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 के दौरान माननीय kamalnath जी ने इंडिया गठबंधन की मध्य प्रदेश में ना तो बैठक होने दी, ना सभा होने दी, ना समाजवादी पार्टी के लोगों को टिकट मिलने दिया, जबकि digvijay singh जी पांच टिकट देने के लिए एग्री कर गए थे और उनसे उनकी मुलाकात भी कैंडिडेट्स की हुई थी।
हम्म।
तो ये मैंने उनके अथॉरिटी के बारे में बता दिया। इसके अलावा पूरा इलेक्शन का कैंपेन जो है ना kamalnath जी के इर्द गिर्द घूमता रहा और माननीय शिवराज जी के।
हम्म।
उसमें ना तो माननीय rahul gandhi जी देखने में आए कैंपेन में, ना सोनिया गांधी जी, ना प्रियंका गांधी जी, ना digvijay singh जी, सिर्फ और सिर्फ kamalnath जी। तो ये मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि Congress के लिए kamalnath अपरिहार्य जैसी स्थिति में बन गए हैं अभी, और जब कितनी करारी जीत हो गई है तो उससे और ज़्यादा उनकी स्थिति जो है ना, क्योंकि आपको चुनाव लड़ने के लिए रणनीति भी चाहिए, आपको धन भी चाहिए, आपको बहुत सारी जो एक प्रबंधन लगता है वो प्रबंधन भी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन सब चीज़ों में माननीय kamalnath जी पूरी तरीके से।
तो उनका अनुभव, आप कह रहे हैं कि उनका अनुभव काम आएगा और वो चेहरा है ऐसा, वो सर्वसम्मति से चुने हुए एक नेता के तौर पर सब बड़े जो चेहरे हैं वो भी उन्हें स्वीकार करते हैं, इस वजह से Congress पार्टी उनके साथ जा रही है। पोद्दार साहब, ये बात तो तय है कि kamalnath एक मध्य प्रदेश में Congress के पास एक बड़ा चेहरा है, लेकिन 2023 में शिकस्त जो हुई उस अब वही नेता उसी चेहरे के साथ 2024 में बीजेपी को शिकस्त कैसे देगा?
निश्चित रूप से आशीष जी, देखिए ऐसा है, इस बात को दो संदर्भ में हमें समझना पड़ेगा। पहला संदर्भ ये है कि जिस तरीके से 2003 के अंदर digvijay singh के हाथ से भारतीय जनता पार्टी ने शासन अपने कब्जे में किया था और उसके बाद में लगातार भारतीय जनता पार्टी, आप ये मान के चलिए, वहां पे अपनी सरकार को रिपीट करते हुए आ रही है। और जो बात 2018 की कही जा रही है कि भाई 2018 के अंदर भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं पिछड़ी थी और kamalnath जी का नेतृत्व था, निश्चित रूप से ये बात सच है। लेकिन इसके अंदर आपको एक चीज और समझनी पड़ेगी कि जो Congress के लिए जो उस समय दो क्षेत्र ऐसे थे जो मजबूत किले साबित हुए, पहला महाकौशल जो इस बार भी Congress के लिए मेरे हिसाब से मुफीद रहा है, लेकिन जो दूसरा क्षेत्र था वो था बुंदेलखंड, और बुंदेलखंड के जो वहां के जो सर्वमान्य नेता हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, उनका भी पिछली बार प्रभाव था।
हम्म।
और आपने देखा होगा कि पिछली बार जो नेतृत्व, जो चुनाव लड़ा गया वो संयुक्त नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया। जैसे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने भी वहां पे धरातल पे काम किया और खूब पसीना बहाया था।
हम्म।
तो आप ये नहीं कह सकते कि 2018 की जो विजयश्री थी वो केवल kamalnath जी की थी। हाँ, kamalnath जी का अगर हम नेतृत्व मानते हैं तो 2023 के जो विधानसभा चुनाव हुए इनके अंदर संपूर्ण रूप से उनका नेतृत्व रहा है। लेकिन अब अगर बात करें 2024 के चुनावों की, तो निश्चित रूप से अभी जो पत्रकार साहिबा साहिब जो बोल रहे थे, मैं उनकी बात से सहमत हूं कि आज Congress वहां पे विकल्पहीन है, क्योंकि digvijay singh जी ने राजनीति में अपनी कहीं ना कहीं क्रेडिबिलिटी डाउन कर ली और kamalnath जी का वहां के कैडर पे, वहां के नेताओं पे और वहां जो इकबाल है उनका अपना, यानी कि लोग उनको अपना नेता भी मानते हैं और उनकी धमक भी मानते हैं और उनका इकबाल भी माना जाता है मध्य प्रदेश में।
हम्म। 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 उसी धमक, उसी धमक की पोद्दार साहब मैं बात करना चाहूँ, एक रिएक्शन मैं शहरयार खान साहब से लेता हूं।
कि मैं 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 पूरा मैं, मैं 10 सेकंड में पूरा,
खान साहब, जिस धमक की पोद्दार साहब बात कर रहे हैं, जो रुआब है, जो कद है kamalnath का, इस विधानसभा चुनाव में हमने देखा कि आपका इंडिया अलायंस साथ में नहीं था। बात यह कही जा रही थी, कई बड़े नेताओं ने, Congress के भी कई नेताओं ने कहा कि ये तो Lok Sabha के लिए गठबंधन हो रहा है, लेकिन जब विधानसभा में आप सीट नहीं देंगे तो Lok Sabha में कैसे कोई पार्टी आपको साथ देगी? क्या यहां पर फिर अलग स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी? क्योंकि इन्हीं kamalnath के मुंह से निकला था कि अरे अखिलेश वखिलेश छोड़िए, तो क्या इंडी गठबंधन साथ नहीं होगा Lok Sabha चुनाव में? अगर होगा तो kamalnath के साथ क्या फिर से आ पाएंगे अखिलेश यादव? क्योंकि एक बार साइकिल पर rahul gandhi उत्तर प्रदेश में चढ़े थे, जो उतरे तो फिर दोबारा बैठ नहीं पाए।
देखिए, kamalnath जी आज देश में सर्वमान्य वो नेता हैं जब वो Congress पार्टी ही नहीं विपक्ष भी उनकी बड़ी इज्जत करता है और उनका अनुभव ये बताता है कि उनमें ये कुशलता है कि वो अपने विरोधियों को भी अपना बनाने की क्षमता उनमें है। रही बात अखिलेश जी वाले बयान की, तो वो मेरे को लगता है कहीं ना कहीं उसका सही संदर्भ kamalnath जी तक नहीं पहुंचा और अखिलेश जी ने भी उस पर जल्दबाजी करी रिएक्शन देने के लिए। लेकिन जो आईएनडीए का हमारा गठबंधन है वो निश्चित ही राष्ट्रीय परिदृश्य में था और उसमें अब हम जब Lok Sabha चुनाव के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर जो हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व तय करेगा उसी के अनुसार मध्य प्रदेश में भी हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
हम्म
और ये देखने वाली बात है कि जब kamalnath जी ने मध्य प्रदेश में पिछले पाँच साल में संगठन को एकजुट करके रखा है तो निश्चित ही आगामी Lok Sabha चुनाव की रणनीति बिल्कुल अलग होगी और उसमें अपेक्षित हमारी उम्मीद के अनुसार परिणाम आएंगे और इसी वजह से हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने kamalnath जी को अभी रखा है।
हम्म नहीं खान साहब, मैं आपकी इस बात से बिल्कुल, और यहां पर बैठे सभी प्रवक्ता इस बात को मानेंगे शायद कि संगठन को एकजुट रखना बहुत अच्छे से जानते हैं kamalnath, लेकिन यहां सिर्फ संगठन को एकजुट नहीं रखना, यहां तो आपके जो सहयोगी दल है उन्हें भी एकजुट रखना है, जो पहले ही Congress पार्टी को चालू पार्टी कह चुके हैं।
देखिए, मैंने आपको जैसे बोला कि जो हमारा केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा सीट शेयरिंग के हिसाब से और मध्य प्रदेश पे जो भी फार्मूला उसके अनुसार लागू होगा तो वो हमारा प्रदेश का संगठन भी उस पर आगे बढ़ेगा।
हाँ। जी।
और रही बात हमारे साथ के संगठन, हमारे जो गठबंधन के साथी हैं वो निश्चित ही आप देखेंगे इस परिणामों के बाद अखिलेश जी हों या दूसरे नेता हों, उन्होंने सबने ये बोला कि इंडिया अलायंस के तहत हम ये केंद्र की मोदी सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे।
हम्म।
तो इसमें कहीं इंतु परंतु परंतु नहीं है, हम लोग एकजुट होकर लड़ेंगे, पूरी ताकत के साथ लड़ेंगे, पूरी रणनीति के साथ लड़ेंगे।
हम्म।
और भाजपा कितना ही हम अफेक्शन पैदा कर दे, लेकिन मध्य प्रदेश और देश की जनता बदलाव चाहती है और उसके लिए ज़रूरी है कि मध्य प्रदेश में एक सशक्त नेतृत्व के साथ हम फिर से चुनाव जरूर हारे हैं, लेकिन हौसला नहीं हारे हैं।
जी। हाँ, विधानसभा विधानसभा में तो जनता ने बदलाव नहीं किया सर, लेकिन क्या Lok Sabha में यह बदलाव होगा?
आप देखेंगे कि हम 2000
चूंकि ऐसा हमने देखा है कई बार पहले भी गुंजन जी हुआ है कि एक तरफ विधानसभा का चुनाव दिल्ली में बीजेपी हारी, लेकिन Lok Sabha में सातों की सातों सीटें बीजेपी को दे दी गई जनता के द्वारा। ये क्या स्ट्रेटजी मध्य प्रदेश में भी होगी? चूंकि अगर 29 में से 28 सीटें बीजेपी जीती, एक सीट जो नहीं जीती वो kamalnath की वजह से नहीं जीत पाई थी। गुंजन जी, kamalnath एक बड़ा फैक्टर रहेंगे बीजेपी के लिए।
आशीष जी, पहले मैं kamalnath जी की कुछ बातें आप लोग को याद दिला दूं कि ये kamalnath जी ही हैं जिन्होंने महिलाओं को टंचमाल कहा था। ये kamalnath जी ही हैं जिनके कार्यकर्ता जब विरोध करने
हम्म
गलत।
आए थे तो कुर्ता फाड़ राजनीति kamalnath जी ने ही की थी।
खान साहब मैं आ रहा हूं। हाँ
जो अपने कार्यकर्ता की जिम्मेदारी नहीं ले सकते, कुर्ता फाड़ने के लिए जिम्मेदारी digvijay singh पे सौंपना, तो जनता को क्या ये kamalnath जी हैं जिन्होंने अखिलेश अखिलेश कह के एक गठबंधन का उजागर किया था, कैसा झूठा गठबंधन सामने आ रहा है केंद्र में।
हम्म।
ये kamalnath जी हैं जिनने सरकार बनाते से ही आदिवासी महिलाओं के खाते में जो पैसे जाते थे उसे रोका था। गरीब कल्याण की जो सेवाएं मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दी गई थी उसे रोका था। मात्र पंद्रह महीने की सरकार में उनने सबसे पहले काम क्या किया था? आईफा किया था। शायद आप और हमें आज भी याद है जैकलीन के साथ इनकी जो पिक्चर आई थी।
हम्म।
ये kamalnath जी का विजन ना गरीब कल्याण है, kamalnath जी हैं जिन्होंने किसानों की कर्ज माफी के लिए एक इतना सा भी कार्य नहीं किया।
हम्म।
rahul gandhi जी कह के गए थे मुख्यमंत्री बदलने के तो किसान कर्ज माफी नहीं हुई। कहाँ गए किसान कर्ज माफी, कहाँ गए उनके मुख्यमंत्री?
हम्म।
ये kamalnath जी की सरकार है जिसने पंद्रह महीने में करप्शन का अड्डा विधानसभा को बना के छोड़ा था। तो ये जनता जानती है, जनता जागरूक है, उसका नतीजा जनता ने दिया है, इस चुनाव में दिया है, और ऐसे ही आने वाले चुनाव में भी जनता इनको उनका नतीजा देगी।
मैं आ रहा हूं खान साहब।
और जिस तरह सफाया मध्य प्रदेश से Congress का हो चुका है, चाहे वो kamalnath जी को ले आए या rahul gandhi स्वयं आके आके खड़े हो जाए, Congress का सफाया मध्य प्रदेश से हो चुका है।
हाँ।
ये Congress जितने जल्दी और जितने अच्छे से समझ ले उनकी बेहतरी होगी।
खान साहब कुछ रिएक्शन देना चाह रहे थे जी।
जी, एक तो मेरी बहन पढ़ लिख के नहीं आती हैं, किसी का बयान किसी के तरफ से बताती हैं और इनको ये याद रखना चाहिए।
जैद खान जी, आप बताइए, चलिए चंडू इस्तेमाल किसको
मैं आपके बीच नहीं बोला था मैडम, मैं आपके बीच नहीं बोला था, आप सुनने का मादा रखिए।
हाँ सुनिए।
मध्य प्रदेश वो बदनाम प्रदेश बना दिया था शिवराज सिंह चौहान ने 18 में, और अभी फिर वापस महिला अत्याचार पे देश में शर्मसार हो रहा था। आप ज्यादा बड़ी बात नहीं कर रहे, मैं इंतजार कर रहा हूं कल का, लाडली बहनों के खाते में क्या आ रहा है तीन हजार रुपए?
हाँ।
आप बताइए, साढ़े चार सौ रुपए में आ रहा है? नहीं आएगा। आपने छल कपट करके इस तरह की घोषणाएं करी और मध्य प्रदेश का जनमत को लूटने का काम करा, क्योंकि इसके लिए साढ़े अरे मैडम चार लाख करोड़ से चार लाख करोड़ से ज्यादा कर्ज में डूबा हुआ है, कहां से आप करेंगे ये घोषणाएं पूरी?
शहरियार खान जी, शमीना का आपकी मुद्दा पुराना नहीं, आप शमीना का मुद्दा सीहोर भारतीय जनता पार्टी को वोट देने के लिए प्रताड़ित किया था। ये है Congress का चेहरा।
ना नीति है ना नियत है, सिर्फ मध्य प्रदेश को ठगने का काम करा है।
भारतीय पार्टी वोट बैंक की अगर लाडली बहना, माइनॉरिटी लाडली बहना भारतीय जनता पार्टी सरकार है तो उसकी प्रताड़ित शिकार होती है।
और Lok Sabha चुनाव में उसका भुगतान आपको भुगतना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश कहां से लाएगा ये पैसा। क्या मध्य प्रदेश को बेचने का काम करेंगे?
ये है Congress का चेहरा।
क्या माफियाओं के साथ आप मिलकर फिर से मध्य
ये Congress का कर रही है
सुनिए गुंजन जी, सुनिए
प्रदेश को
और उसकी
सुनिए
बीमारू राज्य बनाएंगे?
है।
गुंजन जी सुनिए, खान साहब बात पूरी कीजिए आप।
तो ये भाजपा जी, ये भाजपा का चाल चरित चेहरा 19 साल से मध्य प्रदेश में देखा है।
हाँ हाँ।
मैं बता दूं कि जो ये इन्होंने घोषणाएं करी हैं, इसके लिए ये पैसा कहां से लाएंगे? क्योंकि आज प्रतिदिन चौवन करोड़ रुपए हम जो कर्ज ले रखा है ना, उसका ब्याज देने के लिए चुका रहे हैं।
हम्म।
और ये जो दो घोषणाओं की बात कर लूं, दो घोष
खान साहब मैं मुझे मुझे लगता है कि आप लोगों के पास मुद्दे तो हैं, लेकिन मुद्दे रखने में कहीं कुछ परेशानी आ रही है।
बिल्कुल
आप जिस जिस भ्रष्टाचार की बात आप कर रहे हैं, प्रदेश में कर्ज की बात आप कर रहे हैं, बिल्कुल धरातल पर ये चीजें दिखाई देती हैं, लेकिन इन्हें लोगों के बीच आप लोग ले जा पाने में सफल नहीं हो पाए। क्या Lok Sabha चुनाव में यही मुद्दे होंगे?
बिल्कुल देखिए देखिए अभी अभी हमारी हार के कारणों पे कल जो दिल्ली में मीटिंग हुई है उसमें अभी बात जो रखी गई है उस पर विचार विमर्श हो रहा है, उसका निष्कर्ष आना बाकी है।
kamalnath ने क्यों ये स्ट्रेटजी बताई है केंद्रीय नेतृत्व को? हम्म। जी।
निश्चित ही हम वो पार्टी हैं जो लोकतांत्रिक व्यवस्था में भरोसा करते हैं। एक सौ सैंतीस साल पुरानी पार्टी है। हमारी कमियों को भी हम ध्यान रख के और मध्य प्रदेश की जनता की क्या डिमांड थी जो हम लोग नहीं छू पाए हैं और जो मध्य प्रदेश पे ये कर्ज का बोझ डला है इसको कैसे दूर किया जाएगा, और इन्होंने जो ठगने का काम करा है लाडलियों को, तो वो लाडली इंतजार कर रही है कल दस तारीख का कि तीन हजार रुपये आएंगे कि नहीं आएंगे।
हम्म। जी। हाँ।
मामा की तो रवानगी इन्होंने तय कर दी है, जो मुझे जानकारी मिल रही है।
हाँ।
मामा को नहीं बना रहे हैं ये लोग, इनके अंदर खाने बड़ा सल फुटल बल चल रहा है। आज मध्य प्रदेश पहली बार आठ नौ दिन हो गए मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश को नहीं मिला है।
हाँ।
एक बिगर मुखिया के ये सरकार चल रही है और ये बोल रहे हैं कि हमने विकास करा। अरे इतना विकास करा होता तो आप तो अपने शिवराज सिंह चौहान को चेहरा घोषित करते, लेकिन मोदी जी ने उनका कहीं पर नाम लेना भी
हाँ। नहीं खान साहब सुनिए ना,
नहीं बोला है।
नहीं मुनासिब
ये ये बात
ये तीस
समझा है।
ये बात kamalnath जी को जिस तरह से ज़िम्मेदारी दी गई, बीजेपी के बीजेपी के लीडर्स की तरफ़ से जवाब आया कि Congress का आंतरिक मामला है और बीजेपी मुख्यमंत्री किसे बनाएगी ये भी शायद बीजेपी का आंतरिक मामला है, लेकिन जो मुद्दा है वो ये कि क्या
सालों के विकास के जवाब जनता ने तीस दिसंबर को दे दिया है आप।
बिल्कुल बिल्कुल, मगर मध्य प्रदेश की
kamalnath के चेहरे के साथ Congress पार्टी वो वो टक्कर दे पाएगी। मैं पोद्दार साहब के पास जाना चाहूँगा एक रिएक्शन पोद्दार साहब से। पोद्दार साहब, मुद्दे देखिए विधानसभा और Lok Sabha चुनाव में कुछ कुछ बदल जाते हैं, चेहरा भी क्या बदल जाना चाहिए या फिर उसी चेहरे पर, चूंकि विधानसभा का चुनाव एमपी के मन में मोदी, मोदी के मन में एमपी के नाम पर बीजेपी ने लड़ा, मुख्यमंत्री कौन होगा ये अभी भी जिस तरह से खान साहब कह रहे हैं कि अभी भी उसमें पशुपेश की स्थिति है, लेकिन क्या Congress पार्टी के पास भी कोई ऐसा चेहरा होना चाहिए जिसे कि हर चुनाव में वो दिखा सके, या kamalnath ही वो चेहरा है?
देखिए आशीष जी, आज की तारीख में अगर बात करें मध्य प्रदेश राज्य की, तो मेरे हिसाब से वहां Congress के पास कुछ विशेष है नहीं, और Congress के पास जो है ले दे करके आज की तारीख में kamalnath जी के ऊपर दाव लगाने के अलावा मेरे हिसाब से इनके पास कोई विशेष ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो सारे के सारे राज्य के नेताओं को और सारे राज्य के कैडर को कंट्रोल कर सके।
हम्म।
रही बात यहाँ पे जो 2024 के चुनाव के अंदर लाभ किसको होगा, नुकसान किसको होगा, तो आपको एक चीज और बता दूं, जैसे आपने जैसे आपने अभी कहा कि राज्य के मुद्दे अलग होते हैं और केंद्र के मुद्दे अलग होते हैं, और जनता आज की तारीख में इतनी जागरूक है आशीष जी कि वो हर एक चीज को देख करके वोट करती है।
हम्म। हम्म।
इसका उदाहरण आप आंध्रा में ले लीजिए। जब आंध्रा में 2019 के अंदर राज्य और यानी कि विधानसभा और Lok Sabha दोनों के लिए एक साथ चुनाव हुए, दो ईवीएम मशीन रखी गई, तो आपने देखा होगा कि लोगों ने विधानसभा के लिए जगनमोहन रेड्डी की पार्टी को वोट किया, जबकि Lok Sabha के लिए भारतीय जनता पार्टी को वोट किया।
हम्म।
यानी कि एक ही टाइम पे लोगों ने अलग अलग वोट किया। तो इससे ये चीज साबित होती है कि जनता इतनी जागरूक है। और यहाँ पे अगर kamalnath जी को नेतृत्व दिया जाता है तो मेरे हिसाब से इसके अंदर शायद Congress तो हो सकता है लाभान्वित रहे, लेकिन kamalnath जी को इसमें बहुत ज्यादा डैमेज होगा।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल। सरमन जी, मुद्दे बदले मुद्दे बदलेंगे Lok Sabha के चुनाव में?
kamalnath kamalnath जी को इसमें बहुत, kamalnath जी आशीष जी, kamalnath जी को इसमें बहुत ज्यादा डैमेज होगा, क्योंकि बैक टू बैक अगर मान लीजिए विधानसभा चुनाव के
kamalnath kamalnath इफेक्टिव होंगे? मैं एक सवाल, एक रिएक्शन एक रिएक्शन मैं ले लेता हूं, एक रिएक्शन ले लेता हूं मैं। गुंजन जी, चूंकि kamalnath ही वो कड़ी हैं जो बीजेपी को अब तक टक्कर देते आए हैं? आपने बहुत सारी बातें गिनवाई, लेकिन फिर भी थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है।
सावधानी इन्हें होनी चाहिए, Congress को होनी चाहिए कि अब जो थोड़ा बहुत सफाया बचा था ये पूर्ण रूप से हट जाएंगे, इन्हें सावधान होने की जरूरत है।
हम्म
2003 से पहले Congress को मध्य प्रदेश का शासन 50 वर्षों तक मिला है।
लाडलियों को मेरी बहन कल मिलेंगे तीन हजार,
क्या किया Congress ने?
हम्म
लापता प्रदेश बना के छोड़ा था।
तीन हजार,
आज ये मध्य प्रदेश को 2003 से 2023 में अगर किसी ने विकसित राज्य बनाया है तो
तीन हजार कल मिलेंगे।
हम्म
वो भारतीय जनता पार्टी ने बनाया है, डबल इंजन सरकार ने बनाया है। ये कर्ज की बात कर रहे थे शहरयार खान जी, इसलिए मैं एक जवाब देना चाहूंगी। आप राजस्थान में आपने
हर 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 नागरिक को पचास हजार के कर्ज में डुबोया है,
हम्म
सरकार, आप उस पर भी बात करें, आप 6 लाख करोड़ का कर्ज छोड़ के राजस्थान में Congress की सरकार।
हर नागरिक को पचास हजार के कर्ज में डुबाया है, ये बनाया है। मध्य प्रदेश का युवा बेरोजगार है, देश में पैंतालीस साल की सबसे बेरोजगारी की दर मध्य प्रदेश में छू रही है।
दूसरी मैं आपको बात बताना चाहूंगी, जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री Congress, आप बताओ वहां पर विकास के लिए कितनी राशि देती थी मध्य प्रदेश?
हम्म
किसानों के सीने पे गोली मारी जा रही है।
मात्र बारह हजार लाख करोड़ रुपए।
आय दुगनी करने की बात करी थी, आवास देने की बात करी थी, पिछले दो साल से आवासों का पैसा नहीं आ रहा
लेकिन तब हमारे नरेंद्र प्रधानमंत्री बन के आए,
बिल्कुल खान साहब, मुझे लगता है कि अगर ये मुद्दे Lok Sabha
केंद्र से।
दो लाख करोड़ रुपए की राशि दी है।
चुनाव में Congress उठाएगी तो निश्चित रूप से Congress पार्टी और चेहरा कोई भी हो, लेकिन जनता के मुद्दे अगर उठाए जाएंगे गुंजन जी, तो निश्चित रूप से जनता अपने विषयों के बारे में, अपनी परेशानियों के बारे में जरूर उन नेताओं को चुनेगी जो नेता उनके बारे में सोचते हैं, उन पर कार्रवाई करने की बात करते हैं, दावा करते हैं।
ये डबल इंजन की सरकार है, ये जनता का विकास देख रही है।
और बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, चूंकि समय इजाजत नहीं देता इसलिए चर्चा आगे नहीं बढ़ा सकते। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इस बातचीत के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए। और अब kamalnath को जिम्मेदारी आगे तक के लिए दे दी गई है। भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ क्या स्ट्रैटेजी अपनाती है और kamalnath बीजेपी के खिलाफ क्या मुद्दे लेकर आते हैं, ये देखने का विषय होगा। एक छोटे से ब्रेक के लिए आप खबरों का सिलसिला आगे भी जारी है।